भाच्वा प्रदेश अध्यक्ष विश्णुद शर्मा दो दिवसिये विंदे दौरे पर हैं। भाच्वा प्रदेश अध्यक्ष शर्मा ने कहा कि 2023 में होने वाले विधानसवा चुनाव को लेकर संगठन ने बूत इस्तर पर तैयारियां शुरू कर दी हैं। साथ ही संगठन हर जिले की समिक्षा भी कर रहा है। वहीं पूर्वनेता प्रतिपक्ष अध्यस सिंग राहूल के दिये गए जंडग होटाले की बयान पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बचते नजर आए। मैदान में होगी वहीं उन्होंने नगरी निकाय चिनाव में महाप और पद पर मिली हार को लेकर भी समिक्षा करके बेहतर करने की बात कही। बीजेबी प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि संगठन के दौरा हमेशा ही हर विशय पर समिक्षा की जाती है तसा पार्टी संगठन गल्तियों से सीख भी लेता है। भारती जनता पार्टी के हमारे सभी सम्मानी जन प्रतनिदी चैमानी सांसद, मानी बिधायक और नीचे तक हम तो पंच सरपंच और जनपाद और जिला पंचाइट में इत्यासिक बहुमत के साथ जीत कर गया है। तो ग्राम सरकार, नगर सरकारों में भी भारती जनता पार्टी के कारेकरता जो जीत करके आए उनका प्रेसिक्षन और अच्छे से अच्छा काम करें ये भी हम प्रयास कर रहे हैं, बिलकुल हमने उसकी समिक्षा की है, कहीं मैंने कहा ना कहीं अगर चूक हुई है, तो हम समिक सर्थ पर काम करते हैं, भाष्पर प्रदेश अध्यक्ष शर्मा ने पार्टी की अनुशासन हिंता को लेकर भी अपनी बात रखी, उन्होंने कहा पार्टी में किसी भी प्रकार की, अनुशासन हिंता परदाश्त नहीं की जाएगी, वहीं पूर्ब नेता प्रतिपक्ष विश्णु दात शर्मा बचते हुए नजर आए, मेरा ऐसा मना है कि अनुशासन के मामले में भारती जन्ता पार्टी का कोई भी कारे करता है, अगर कहीं इस प्रकार के अनुशासन को तोड़ने का काम किसी ने किया है, तो मनें उनको ततकाल जहां कहने की जूरूत है, और जब ऐसा लगता है कि ठीक नहीं हो रहा है तो अपर ठीक भी किया जाता है, इसे ऐसा नहीं है, कोई भी पधा जिकारी, कोई भी जन्परती नहीं है, भारती जन्ता पार्टी काम करती है. 24077111 Rabindranath Tagore University, the pioneers in skill development, with focus on creating industry-ready professionals. Join India's premier skill-based university, Rabindranath Tagore University. आप देख रहे हैं दखल न्यूज